Hello friends, welcome to R K exam cracker. मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel R K exam cracker पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं और ये अपडेट है जो IB ACIO का एग्ज़ाम है 2021 का, यानी जो इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर का ये भर्ती है, उसके बारे में मैं आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट एक खुशखबरी, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट लेकर आया हूँ। और ये अपडेट है इसके एग्ज़ाम से रिलेटेड, जो एडमिट कार्ड्स हैं इसके वो आ चुके हैं, उनसे रिलेटेड ये मैं इम्पोर्टेंट अपडेट आपके लिए लाया हूँ। देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी दिनों से, काफ़ी लंबे समय से ये इंतज़ार कर रहे थे सभी जो स्टूडेंट्स हैं या फिर जो एस्पिरेंट्स हैं, वो सभी इसका इंतज़ार कर रहे थे कि ये एग्ज़ाम कब होगा। तो फाइनली इसके admit card का लिंक आ चुका है, वो आप डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं, वो मैं वहाँ पर भी शेयर कर दूँगा। अगर आप इस एग्ज़ाम के बारे में जो इम्पोर्टेंट अपडेट है, जो एग्ज़ाम डेट्स हैं, एग्ज़ाम पैटर्न है और कुल कितने फॉर्म ये अप्लाई किए गए हैं, इन सभी के बारे में जो पूरी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो वीडियो को बिना स्किप करे आप लास्ट तक देखिए और मैं इस वीडियो में आपके साथ इन पॉइंट्स को डिस्कस करने वाला हूं। और फ्रेंड्स, मैं बताना चाहूँगा, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, उससे आपको हमारी वीडियोज़ के लगातार नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप जो मैं इस चैनल पर इम्पोर्टेंट अपडेट्स लेकर आता हूं उनको मिस नहीं कर सकेंगे। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं आज की इम्पोर्टेंट जो अपडेट है उसके बारे में। सबसे पहले जानते हैं जो ये आईबी का इंटेलिजेंस ब्यूरो का जो भारतीय खुफिया एजेंसी है उसका जो रिक्रूटमेंट है उसमें टोटल वैकेंसी है ये 2000 वैकेंसी है। 2000 पोस्ट के लिए ये जो भर्ती की प्रक्रिया है, जनरल के लिए नौ सौ नवासी इसमें पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की 113, ओबीसी की 417 और एससी और एसटी की है 360 और जो 121 वैकेंसी। ओके, तो ये वैकेंसी है, इनके लिए ये एग्ज़ाम होना है। काफ़ी लंबे समय से जो एस्पिरेंट्स हैं वो इसका इंतजार करने कर रहे थे, तो फाइनली ये admit card का लिंक आ चुका है। तो फ्रेंड्स, जो admit card का लिंक आ चुका है, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है आपके लिए, वो मैं आपके साथ जो डिस्क्रिप्शन में है उसमें डायरेक्ट लिंक भी शेयर कर दूंगा। आप वहां से अपना लॉगिन करके, जिसमें आपको आईडी आपका और पासवर्ड फिल करना होगा, वहां पर लॉगिन करके आप अपनी जो एग्ज़ाम का admit card डेट्स देख सकते हैं। जो डेट्स हैं जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, जैसा कि पहले भी कई महीने पहले से बातें चल रही थी कि फरवरी के तो तीसरे वीक में होगा ये, तो डेट्स आ गई हैं 18 से 20 फरवरी, यानी 18, 19 और 20 फरवरी 2021 को ये एग्ज़ाम होने वाला है और ये ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। ओके, जो एग्ज़ाम डेट है वो जो शिफ्ट है आपकी और जो एग्ज़ाम सिटी है, एग्ज़ाम डिस्ट्रिक्ट है, वो सब आप लॉगिन करके एडमिट कार्ड के लिंक पर क्लिक करके वहाँ से चेक कर सकते हैं। अभी ये लिंक एक्टिवेट हो चुका है, आप अभी ही इनको जाकर चेक कर सकते हैं। और जो फुल डिटेल्स हैं, वो फुल एडमिट कार्ड्स आएंगे, वो पंद्रह फरवरी के बाद आपके अपलोड कर दिए जाएंगे। ओके, तो आप तब इसको डाउनलोड करके प्रिंट आउट आसानी से निकाल सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट थी आपके लिए, काफ़ी आपको ये ये सूचना आपको मैंने देनी थी, इसलिए ये वीडियो मैंने बना दिया। अब इस एग्ज़ाम के बारे में जानते हैं टोटल नंबर ऑफ फॉर्म्स एक और जानते हैं, इससे हमको पता चल जाएगा कि कंपटीशन कैसा है इस एग्ज़ाम के लिए, कितना है। टोटल जो फॉर्म्स भरे गए हैं लगभग सत्रह लाख प्लस, यानी काफ़ी ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं, अप्लाई किए गए हैं इस वैकेंसी के लिए। जो ये दो हज़ार वैकेंसी आई है आईबी की, सत्रह लाख से ज़्यादा। और जो ये जो मैं सोर्स बता रहा हूँ इसका, ये जो आरटीआई का सोर्स है और बाकी एक दो और इम्पोर्टेंट सोर्स हैं जो रजिस्ट्रेशन नंबर वगैरह है कैंडिडेट्स के, उन सभी डाटा से ये मैंने कलेक्ट करके बताया आपको। लगभग सत्रह लाख से भी ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं। काफ़ी जो एसएससी पेपर देने वाले, यूपीएससी वालों ने भी ऑब्वियसली ये फॉर्म भरा है, क्योंकि ये काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी जो है लुक्रेटिव और जो काफ़ी सैलरी वाली भी जॉब है, ये काफ़ी प्रेस्टिजियस जॉब है। ओके, तो इससे पता चलता है कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है इसमें। और इसमें एग्ज़ाम का हमें टाइम भी कम दिया गया है, एक घंटे का ही ये पेपर होता है और पहली बार ऑनलाइन हो रहा है ये पेपर। ओके, तो इसलिए ये काफ़ी कंपटीशन है इसमें, कट ऑफ भी काफ़ी अच्छी जाने वाली है। बाकी एक दो और पॉइंट्स देखते हैं, एग्जाम का पेपर का पैटर्न देख लेते हैं या उससे बेस्ड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जो एग्जाम होगा वो ऑनलाइन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, सीबीटी जो जिसको हम सीबीटी बोलते हैं। सौ क्वेश्चन होंगे, पांच सेक्शन होंगे अलग अलग। टाइम होगा एक घंटे का यानी साठ मिनट का, कोई सेक्शनल टाइम नहीं है। ओके, इकट्ठा एक घंटे का टाइम है। जो बैंक के एग्जाम होते हैं उनकी तरह सेक्शनल टाइम नहीं है। एग्जाम का जो पैटर्न है वो देख लेते हैं जल्दी से। पांच सेक्शन जो मैंने बताए वो कौन कौन से हैं। जनरल अवेयरनेस जिसमें बीस क्वेश्चन आएंगे जो कि जीके, कंप्यूटर, करंट अफेयर्स इससे रिलेटेड होंगे। रीजनिंग के हमारे जो रीजनिंग एबिलिटी होती है बीस क्वेश्चन इस सेक्शन से आएंगे। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड यानी मैथ्स के जो मैथ्स का जो पोर्शन होता है उसके बीस क्वेश्चन आएंगे। और जनरल स्टडीज़, देखिए जनरल अवेयरनेस और जनरल स्टडीज़ दो टॉपिक दिए गए इसमें अलग अलग, कुल मिला के ये चालीस क्वेश्चन है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो बीस क्वेश्चन जनरल स्टडीज़ के और इंग्लिश के। जनरल स्टडीज़ में हमारे हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो भी बेसिक सब्जेक्ट हैं साइंस के, ये सभी आएंगे। और इंग्लिश जो इंग्लिश लैंग्वेज का सेक्शन है बीस क्वेश्चन वहाँ से आएंगे। तो ये टोटल मैंने पांच सेक्शन आपको बता दिए। नेगेटिव सॉरी नेगेटिव मार्किंग होगी one by four. Okay, one by four की नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें। नो सेक्शनल कट ऑफ, कोई अलग से सेक्शनल कट ऑफ नहीं होगी। और जो नॉर्मलाइजेशन की प्रोसेस है, जो आपका स्कोर आएगा वो नॉर्मलाइज होके आएगा। ओके, तो ये जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके जानने योग्य थे मैंने यहाँ पर आपके साथ शेयर कर दिए। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ ये जो मैं इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया आपके लिए वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी और आपको ये काफ़ी पसंद भी आई होगी। और फ्रेंड्स, बताना चाहूँगा, अगर आप जो मैं यहाँ इस चैनल पर वीडियोज़ लेकर आता हूँ, अगर आपको वो पसंद आ रही हैं, वो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल हो रही हैं, तो वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आगे यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट अपडेट्स लेकर आता हूँ उन सभी ते उन सभी से जो रिलेटेड वीडियोज़ हैं वो बेल आइकन को प्रेस करने से आपको उनके नोटिफिकेशन ज़रूर मिल जाएंगे और आप एक भी नोटिफिकेशन को, एक भी अपडेट को मिस नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आज की इस वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे अपडेट्स और अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तो फ्रेंड्स, थैंक यू.